Hi guys and welcome back to the video. आज की वीडियो में we'll be learning about a concept in Python called docstrings. So क्या होता है docstrings? Docstrings ऐसे strings होते हैं जिन्हें हम यूज़ करते हैं अपने प्रोग्राम को डॉक्यूमेंट करने के लिए। तो कैसे दिखते हैं docstring? चलिए एक पाइथन फाइल बनाते हैं एंड उसमें हम देखते हैं कि docstring कैसे लिखा जाता है। फिर मैं बताता हूँ कि ये और होती क्या है, क्यों होती है, कैसे होती है। हम अपने प्रोग्राम को डॉक्यूमेंट करने के लिए यूज़ करते हैं docstring. Docstring को लिखा जाता है ट्रिपल इन्वर्टेड कॉमास के अंदर। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ this is a docstring and this Python file demonstrates docstrings. Okay, so हम इसे एक docstring बोलते हैं। इससे हम क्या करते हैं, इसका दो कारण होता है। सबसे पहले हम docstring इसलिए लिखते हैं क्योंकि ये हमारा प्रोग्राम को ज़्यादा रीडेबल बनाता है। सेकेंडली, हम docstring इसलिए भी लिखते हैं क्योंकि जब हम अपने प्रोग्राम्स को रन करते हैं तो ये docstring को भी हमारी जो पाइथन की जो इंटरप्रेटर है वो इस docstrings को रीड कर सकती है एंड बाद में इसे हम यूज़ कर सकते हैं इसे प्रॉपरली डॉक्यूमेंट करने के लिए। तो डॉक्यूमेंट करने का मतलब होता क्या है? फॉर इंस्टेंस, आपने एक बहुत बड़ा प्रोग्राम लिखा है और इस प्रोग्राम को ना आपने तो लिख दिया है, लेकिन अब आप अपने प्रोग्राम को अपने डेवलपर्स को या यूज़र्स को आप दे रहे हो कि मेरे प्रोग्राम को रन करो, मेरे मॉड्यूल को या मेरे लाइब्रेरी को रन करो। और रन करके आ, रन करने के लिए तो देखिए आप आप किसी को मैनुअली आप बैठा के बोल सकते हैं, पर एक साथ अगर हज़ारों लोग हो या बहुत बड़ी टीम हो तो उस केस में आप उन्हें एक डॉक्यूमेंटेशन बना के दे सकते हो। पर डॉक्यूमेंटेशन बनाने के लिए आपको बहुत टाइपिंग करनी पड़ेगी, बहुत लिखनी पड़ेगी, फॉर्मेटिंग करनी पड़ेगी, वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ेगी। तो इस केस में हमारे पास बहुत सारे डॉक्यूमेंट बिल्डर्स होते हैं। ऐसे डॉक्यूमेंट बिल्डर्स होते हैं जो आपके प्रोग्राम को रीड करके आपके लिए डॉक्यूमेंटेशन लिख देते हैं। पर उन डॉक्यूमेंटेशन में लिखना क्या है, क्या आएगा, क्या पैरामीटर्स है, क्या रिटर्न टाइप है, क्या एग्जाम्पल्स है, ये हमें कहीं ना कहीं तो लिखना पड़ेगा। तो वो हम अपने प्रोग्राम के अंदर docstring के ज़रिए लिखते हैं। हम कैसे लिखते हैं, क्या लिखते हैं, किस तरह का वो दिखता है, एक एग्जाम्पल हम देखते हैं। तो मैं यहाँ पर पाईटॉर्च के डॉक्यूमेंटेशन में आता हूँ। पाईटॉर्च के डॉक्यूमेंटेशन में आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे कॉन टू डी नाम का एक फंक्शन है, एक मेथड है, जिसके अंदर पहला बात वो दिखता ऐसा है, उसके ये ये पैरामीटर्स है, वो करता क्या है, उसकी एक एग्जाम्पल, उसकी एक पूरी डिस्क्रिप्शन दी हुई है, उसके नीचे क्या मतलब वो है क्या, वो सब कुछ यहाँ दिया हुआ है। उसके बाद उसमें क्या क्या पैरामीटर्स है वो यहाँ पे दी हुई है। पैरामीटर्स क्या करता है, उसकी क्या टाइप है, उसकी क्या रिक्वायरमेंट है, वो ज़रूरत ऑप्शनल है या मैंडेटरी है, वो सब कुछ यहाँ पे दी हुई है, एग्जाम्पल, वेरिएबल, सब कुछ। तो ये जो पूरी चीज़ है ना, इसे कोई बैठ के एच टी एम एल में लिखा नहीं है।
ये पाइथन पाइटॉर्च के डॉक्यूमेंट पाइथन पाइटॉर्च के अगर आप सोर्स कोड में जाओगे, वहाँ पर आपको जो कोड लिखी हुई रहेगी, उसके अंदर ये सारी चीज़ें लिखी हुई है ऑलरेडी एक DOCSTRING के अंदर। फिर वो उस DOCSTRING को पार्स करके इस तरीके से बनाया गया है। अब यह क्या होता है, जैसे हम जैसे यूजर्स जो पाइटॉर्च यूज़ करते हैं अपने डेली लाइफ में, उनके लिए ये रीड करना ज़्यादा आसान है, बल्कि फिर जाके Github में जाके उनका कोड खोल के कोड के अंदर DOCSTRING को पढ़ना। तो हम DOCSTRING और डॉक्यूमेंटेशन इसलिए करते हैं कि हमारे यूज़र्स या जो भी जिसको भी हम अपने प्रोग्राम को सौंप रहे हैं वो इसे अच्छे से पढ़ पाए। अगर मैं इसके सोर्स में जाता हूँ, सोर्स में जाके हम देख पाएंगे कि कुछ इस तरीके से हमारा DOCSTRING लिखा हुआ है। तो DOCSTRING लिखने का दो तरीका है, एक है ये ट्रिपल इन्वर्टेड कॉमास में हम लिख सकते हैं, सेकेंडली हम ये underscore underscore doc equal to देकर भी लिख सकते हैं। मैं यहाँ पर ट्रिपल अंडर ट्रिपल इन्वर्टेड कॉमास को यूज़ करने वाला हूँ क्योंकि ये ज़्यादातर जगहों पे यूज़ होता है। ठीक है, तो ये हमारा डॉक है। तो इस तरह से हमारा कुछ DOCSTRING दिखता है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि DOCSTRING लिखा कैसे जाता है, क्या होता है और कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहला चीज़ हम आते हैं अपने प्रोग्राम में और समझते हैं DOCSTRING लिखते कैसे हैं। देखिए, DOCSTRING हमेशा एक रूल है कि हमेशा फर्स्ट लाइंस में हम DOCSTRING को लिखते हैं। अब क्या कैसा फर्स्ट लाइन, ये फर्स्ट लाइन हो सकता है प्रोग्राम का फर्स्ट लाइन, ये हो सकता है फंक्शन का फर्स्ट लाइन, ये हो सकता है क्लास का फर्स्ट लाइन, ये हो सकता है एक मेथड का फर्स्ट लाइन। जिसके भी फर्स्ट लाइन में हम इसे लिख रहे हैं वो उस चीज़ को डिफाइन कर रहा है। फॉर इंस्टेंस, जैसे मैंने यहाँ एक प्रोग्राम के फर्स्ट लाइन में DOCSTRING को लिखा तो इस प्रोग्राम को ये डिफाइन कर रहा है। वैसे ही अगर मैं सपोज कि एक फंक्शन में लिखता हूँ जिसका नाम लिखता हूँ मैं टेस्ट फन वन, और इसके अगर मैं फर्स्ट लाइन में जाकर मैं लिखता हूँ एक DOCSTRING, तो ये इस प्रोग्राम को, इस, इस मेथड को, सॉरी <laughs> तो इस जगह पर ये इस फंक्शन को डिफाइन कर रहा है कि फंक्शन है क्या। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ this is test fun one, okay, और ये एक DOCSTRING है हमारा। ठीक है, और मैं इसे सेव कर लेता हूँ। ठीक है, इसे मैं सेव कर लिया हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास अभी दो DOCSTRING आ रही है। पहली DOCSTRING है जो हमें ऊपर में हमारी प्रोग्राम को डिफाइन कर रही है, सेकंड DOCSTRING है जो हमारे फंक्शन को डिफाइन कर रही है। ठीक है, अब मैं इसे क्या करता हूँ, मैं इसे क्लोज करता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, इस टेस्ट फाइल जो हमारा टेस्ट फाइल है ना, इसे एज अ मॉड्यूल मैं कॉल करता हूँ दूसरे पाइथन प्रोग्राम के अंदर। तो मैं यहाँ पे पाइथन की इंटरप्रेटर को मैं कॉल किया हूँ, यहाँ पे मैं इंपोर्ट करूँगा हमारे टेस्ट फाइल को। ठीक है, टेस्ट फाइल को मैंने इंपोर्ट किया। टेस्ट फाइल को के अंदर हमने क्या DOCSTRING लिखी है इसे देखने के लिए हम दो चीज़ यूज़ कर सकते हैं। पहला चीज़ है हेल्प यूज़ कर सकते हैं। तो हेल्प फंक्शन को यूज़ करके हम इसके अंदर अगर टेस्ट फाइल लिखते हैं तो आप देख पाओगे कि यहाँ पे हमारी फाइल की नाम जो टेस्ट फाइल है, हमारी जो डिस्क्रिप्शन जो हमने DOCSTRING फर्स्ट लाइन में हमने लिखा था वो यहाँ पे लिखी हुई है, और जो हमारे फंक्शन है, फंक्शन फंक्शन के नाम और फंक्शन क्या है वो DOCSTRING यहाँ पे लिखी हुई है। हम यहाँ पे और मीनिंगफुल चीज़ें लिखते हैं, जिस तरीके से हमने यहाँ पर देखा कि यहाँ पे किस, किस तरीके से ये मीनिंगफुल चीज़ें लिखी हुई है, वही चीज़ हम यहाँ पर लिखते हैं। क्योंकि यहाँ पे मैं एक डेमोन्स्ट्रेशन दे रहा हूँ तो यहाँ पे मैंने कुछ डमी लाइंस लिख के रखी है। अब इसके बाद सपोज मैं चाहता हूँ कि मैं इस फंक्शन के अंदर का, के अंदर के चीज़ को भी देखूँ। फॉर इंस्टेंस कि यहाँ पर अभी तो यहाँ पर एक फंक्शन है, हो सकता है आपके पास यहाँ पे हज़ारों फंक्शन हो, तो ये बहुत बड़ा फाइल हो जाएगा, फिर आप इसे रीड नहीं कर पाओगे। तो अगर उससे भी मुझे जानना, सपोज कि अगर मुझे मुझे पता है कि टेस्ट फाइल के अंदर ना एक फंक्शन है test underscore fun one, okay, अगर मुझे इसकी डॉक जाननी है, अगर मुझे इसकी डॉक जाननी है तो मैं यहाँ पे अंडरस्कोर अंडरस्कोर डॉक लिख सकता हूँ, that is number one. Number two, मैं यहाँ पे डायरेक्टली हेल्प लिख कर भी test file dot test underscore fun one लिख सकता हूँ, इससे भी मुझे ये सेम चीज़ मिलेगी। अब आप देख पा रहे हो अंडरस्कोर अंडरस्कोर डॉक लिखने में मुझे ये फॉर्मेटेड सही से नहीं दिख रही, जबकि मैं हेल्प जब लिखता हूँ तो हेल्प लिखने के बाद मुझे ज़्यादा फॉर्मेट में मिलता है। ठीक है, कुछ इस तरीके से हम DOCSTRING को लिखते हैं। मैं यहाँ पे ये भी बताता हूँ कि एक क्लास के लिए और एक मेथड के लिए हम DOCSTRING कैसे लिखते हैं। तो मैं फिर से अपना विम एडिटर खोलता हूँ। यहाँ पे मैं विम एडिटर खोल के मैं एक, चलिए मैं एक तो क्लास लिखता हूँ, क्लास टेस्ट लिखता हूँ, ठीक है, या टेस्ट क्लास लिखता हूँ, वो ज़्यादा बेटर। यहाँ पे सबसे पहला मैं अगेन यहाँ एक DOCSTRING लिखूंगा, मैं DOCSTRING यहाँ पे लिखूंगा this is a test class docstring. तो यहाँ पे हम यहाँ पे हम इस DOCSTRING को यूज़ करते हैं क्लास को डिफाइन करने का। इसके अंदर अगर मैं एक मेथड लिखता हूँ, से मैं यहाँ पे मेथड वन लिखकर मैं कुछ लिखता हूँ, यहाँ पे अंदर सेल्फ देना पड़ेगा, सॉरी। तो यहाँ पे मैं एक और DOCSTRING लिख सकता हूँ और यहाँ पे लिख सकता हूँ मैं दिस इज मेथड वन, ठीक है। तो यहाँ मैंने और दो DOCSTRING ऐड कर दिए, ठीक है। अब इस DOCSTRING को फिर से जाकर हम अपने इंटरप्रेटर से रीड करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। फिर से इंपोर्ट टेस्ट फाइल हम इंपोर्ट कर लिए। टेस्ट फाइल को इंपोर्ट करने के बाद हम अब फिर से यहाँ पे हेल्प लिखते हैं। अब हेल्प हम लिखेंगे तो यहाँ पे हमें क्लास और अब हमारी मेथड्स भी हमें दिखेगी। तो आप देख पा रहे हो यहाँ हमारा फाइल बहुत बढ़ गया है। यहाँ पे हम देख पा रहे हो पा रहे हैं कि हमारे पास यहाँ पे पहले डिस्क्रिप्शन आ रही है, जैसे हमारी डिस्क्रिप्शन पाइथन प्रोग्राम में लिखी हुई थी। उसके बाद हमारे क्लासेस आ रही है, क्लासेस हमने टेस्ट क्लास लिखा था, उस क्ला वो क्लास के का क्या क्या डिस्क्रिप्शन है वो यहाँ पे लिखी हुई है। फिर मेथड्स की डिस्क्रिप्शन लिखी हुई है, जो भी हमने लिखा है यहाँ पे हम और मीनिंगफुल चीज़ें लिख सकते थे, बट uh, यहाँ पे इसका मीनिंग यही होता है, यही बनता है, तो चलो यही मैंने लिखा। उसके बाद हमारे फंक्शन की डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दी हुई है। तो DOCSTRING को हम कुछ इस रीजन से ही यूज़ करते हैं। अगले वीडियो में हम देखेंगे कि इसको हम और ज़्यादा प्रैक्टिकल तरीके से लिखते कैसे और अच्छे तरीके से लिखते कैसे, जिस तरीके से हम यहाँ पैरामीटर्स कैसे डिफाइन करते हैं, रिटर्न टाइप्स कैसे डिफाइन करते हैं, इसे और रीडेबल कैसे बनाते हैं। ठीक है, इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए हो, चैनल में इस तरह के कंटेंट्स बहुत सारे हैं, अगर चैनल से और भी कंटेंट्स और, और भी आप सीखना चाहते हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके रखिएगा।
अगली वीडियो में मैं लाऊंगा कि DOCSTRING को और बेटर तरीके से लिखते कैसे है, प्रोफेशनली लिखते कैसे है, ठीक है। आशा करते हैं आपको वो वीडियो भी बहुत पसंद आएगा। चलिए बाय, टेक केयर।